नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबर को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
आज से लैंडलाइन से मोबाइल पर कॉल करने के लिए लगाना होगा शुरू में जीरो। जी हां, आपको बता दें, दूरसंचार कंपनियों ने ग्राहकों को याद दिलाया है कि उन्हें शुक्रवार 15 जनवरी से लैंडलाइन से मोबाइल पर कॉल लगाते समय पहले शून्य डायल करना पड़ेगा। दूरसंचार विभाग ने हाल ही में इसका निर्देश जारी किया है। एयरटेल ने अपने फिक्स्ड लाइन उपभोक्ताओं को बताया है कि 15 जनवरी 2021 से अमल में आ रहे दूरसंचार विभाग के एक निर्देश के तहत आपको अपने लैंडलाइन से किसी मोबाइल पर फ़ोन मिलाते समय नंबर से पहले शून्य डायल करना होगा। रिलायंस जियो ने भी अपने फिक्स्ड लाइन उपभोक्ताओं को यह याद दिलाया है। आपको बता दें कि दूरसंचार विभाग ने नवंबर में कहा था कि उपभोक्ताओं को 15 जनवरी से लैंडलाइन से मोबाइल पर कॉल करते समय पहले शून्य डायल करना होगा। संचार मंत्रालय का कहना है कि इस कदम से भविष्य के लिए कई नए नंबर की संभावनाएं सृजित होंगी। इससे करीब दो सौ तिरपन दशमलव नौ करोड़ नए नंबर बनाए जा सकते हैं। मायावती का ऐलान, उत्तर प्रदेश उत्तराखंड में बीएसपी अकेले लड़ेगी चुनाव। जी हां, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में भले ही अभी समय हो, लेकिन सूबे में सियासी पारा चढ़ने लगा है। कांग्रेस, सपा और बसपा सभी दलों ने अपने बिसात बिछानी शुरू कर दी है। सपा नेता और पूर्व सीएम अखिलेश यादव लगातार योगी और केंद्र सरकार पर निशाना साध रहे हैं। इसी कड़ी में कांग्रेस भी जुटी हुई है। सपा से रिश्तों में आए खटास के बाद बसपा अलग तेवर में नजर आ रही है। इसी कड़ी में बसपा सुप्रीमो मायावती ने ऐलान करते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के विधानसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी अकेले अपने बूते पर चुनाव लड़ेगी और अपनी सरकार बनाएगी। मायावती अपने जन्मदिन पर मीडिया से प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि देश में कल से शुरू होने जा रहे corona टीकाकरण अभियान का बीएसपी स्वागत करती है। हमारी पार्टी का विशेष अनुरोध है कि केंद्र सरकार corona वैक्सीन मुफ्त में दे। अगर केंद्र सरकार हमारे इस अनुरोध को स्वीकार नहीं करती है तो सभी राज्य सरकारों को ये सुविधा मुफ्त में देनी चाहिए। फार्मर्स प्रोटेस्ट को लेकर किसान कानूनों पर आज फिर मंथन, केंद्र सरकार से बातचीत के बाद किसान तय करेंगे आगे की रणनीति। जी हां, कृषि कानूनों को लेकर शुक्रवार को एक बार फिर से केंद्र सरकार और किसान नेताओं के बीच वार्ता होगी। एक तरफ केंद्र सरकार को आज की बातचीत के सकारात्मक परिणाम निकलने की उम्मीद है, तो दूसरी तरफ किसान संघ बातचीत के आधार पर आगे की रणनीति तय करने वाले हैं। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने नए कृषि कानूनों और किसानों के आंदोलन को लेकर दायर विभिन्न याचिकाओं पर सुनवाई के बाद इन कानूनों के अमल पर रोक लगा दी। शीर्ष अदालत ने मसले के समाधान के लिए विशेषज्ञों की एक कमेटी का गठन कर दिया, जिसमें चार सदस्यों के नाम शामिल हैं। हालांकि कमेटी में शामिल एक सदस्य भाकिया नेता भूपेंद्र सिंह मान ने खुद को इस कमेटी से अलग करने की घोषणा की। ऐसे में आज की निर्धारित वार्ता बेहद अहम मानी जा रही है। राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने कहा, गणतंत्र दिवस की गरिमा को चोट पहुंचाने पर तुले लोग असली किसान नहीं। जी हां, कृषि कानूनों पर अंतरिम रोक लगाए जाने के बाद भी जारी kisan andolan को लेकर बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि जो लोग संसद, सर्वोच्च न्यायालय और राष्ट्रीय पर्व की गरिमा को ठेस पहुंचाने पर तुले हैं, वो असली किसान नहीं हो सकते। भाजपा नेता ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट करते हुए लिखा कि तीनों नए कृषि कानूनों पर अंतरिम रोक लगाकर सर्वोच्च न्यायालय ने आंदोलनकारी किसानों का भरोसा जीतने की अब तक की सबसे बड़ी कोशिश की, लेकिन अराजकता प्रेमी विपक्ष और किसान नेताओं ने अदालत की पहल से बनी हुई विशेषज्ञ समिति को मानने से इनकार कर गतिरोध के तिल को पहाड़ बना दिया। उन्होंने आगे लिखा कि वे ट्रैक्टर रैली निकालकर राजधानी में गणतंत्र दिवस की परेड में भी विघ्न डालना चाहते हैं, जबकि यह परेड कभी भाजपा या फिर किसी सत्तारूढ़ दल का कार्यक्रम नहीं है। पश्चिम बंगाल में बीजेपी को लग सकता है बड़ा झटका, 40 से अधिक विधायक टीएमसी में हो सकते हैं शामिल। जी हां, पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर बीजेपी ने दावा किया है कि सत्तारूढ़ पार्टी के 41 विधायक उसके खेमे में आना चाहते हैं, तो तृणमूल कांग्रेस ने कहा कि भगवा दल के सात सांसद उसके संपर्क में हैं। बीजेपी महासचिव और बंगाल में पार्टी मामलों के प्रभारी कैलाश विजयवर्गीय ने दावा किया कि उनके पास ममता बनर्जी सरकार को समर्थन दे रहे ऐसे इकतालीस विधायकों की सूची है जो पाला बदलकर बीजेपी में आने को इच्छुक हैं। उन्होंने अपने गृहनगर इंदौर में संवाददाताओं से कहा कि मेरे पास इकतालीस ऐसे विधायकों की सूची है जो बीजेपी में आना चाहते हैं। अगर मैं इन इकतालीस विधायकों को बीजेपी में ले लूंगा तो ममता बनर्जी की सरकार गिर जाएगी, पर हम देख रहे हैं कि इनमें से किसको लेना है और किसको नहीं। विजयवर्गीय ने कहा कि हमने सोचा है कि अगर इनमें से किसी विधायक की छवि खराब है तो हम उसे बीजेपी में नहीं लेंगे। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में इस साल अप्रैल मई में विधानसभा चुनाव होना है, तो वहीं सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस के प्रवक्ता कुणाल घोष ने कोलकाता में दावा किया कि बंगाल से बीजेपी के सात लोकसभा सदस्य हमारे संपर्क में हैं, वो बहुत जल्द ही पार्टी में शामिल होंगे।